मन्रेगा कानून के तहर ग्राम 8 छेतर में रहने वाले प्रत्यक मजदूर परिवारों को जौपकार्ट जारी करने का प्रावधान है ताकि उनको गाउं में ही सौधिन का रोजगार मिल सके परंतु बड़े अफसोस की बात है कि कौशांबी जनपत के ग्राम पंचाय गुजरा सरीप में अजमल सही दस लोगों का जौपकाड़ना बनने से काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है मैं महस और यह मेरा समद्धा है आपके परिवार में कितने लोग हैं पांच लोग जमीन हैं आपके पास नहीं है आपके घर का खर्च कैसे चलता है मजदूरी इतना मजदूरी मिलती है एक सबीस रुपए उससे परिवार चल जाता है बड़ा मुस्किल है हमने जापकाड बनवाने के लिए ग्राम परधान से प्रयास किया है परधान जी ने क्या कहा था परधान जी ने कहा था कि बन जाएगा बन जाएगा फिर क्या हुआ फिर एक दो साल ऐसे निकल गए कहते कहते अभी तक नहीं बना मरा जापकाड जापकाड ना बनने से हमें बहुत परिसानी है अगर हमारा जापकाड बन जा अगर काम करने को मिल जाता तो पंदरा दिन में पैसे मिलते हो ऐसे हमारा घर परिवार चलता है। हमारे साथ साथ यहां काफी लोग हैं, 10-15 लोग हैं, जिनका जापकार नहीं है। आपके परिवार उकुल कितने लोग हैं? 7 लोग, बाहर जापकार हैं, 2 हां. बाहर, अपके कितना मजदूरी मिलती हैं? 80 रुपे फिर अप मन्रेगा में काम के व नहीं करती हैं? अभी बनाग, कोई बनाते ही लिए। जापकार्ट ना बनने हैं, इस क्या दिक्कत है? अरे यही दिक्कत है कि मजदूरी कम मिलती है रोज के उसमें पैसा ज्यादा मिलता है मन देगा मैं कितना मिलता है 160 मैं और मेरा समधाय चाहता है कि इन मजदूरों का जल जल जाब कार्ट बने ताकि इनकी समस्या दूर हो इस वीडियो को देखने वाले सभी दर्सकों से हमारी अपील है कि कड़ा बलाग के वीडियो के मुबाइल नंबर 94-46-4575 पर कॉल कर दबाव बनाए ताकि इनकी समस्या दूर हो सके मैं महिस्कुमार कड़ा कौशांपी उतरब्रदेश से इंडिया अनहट के लिए